अगर आपके पास 4000 mAh का मोबाइल है और आप सोच रहे हैं कि एक 20000 mAh का पावर बैंक लेकर आप अपने मोबाइल को पाँच बार चार्ज कर पाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। इस वीडियो को एंड तक देखना, ऐसे ही मिथ को मैं तोड़ूंगा और आपको बताऊंगा इंडिया में मिलने वाले बेस्ट पावर बैंक जो कि 20000 mAh की पावर के साथ आते हैं। Welcome to BestWale, जहां मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसे ही बेस्ट प्रोडक्ट्स की जानकारी पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज बता रहे हैं आपको बेस्ट पावर बैंक के बारे में जो कि बीस हज़ार एम एच वाले पावर बैंक हैं। लेकिन आपको ये बता दें पहले कि अगर आप बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक ले रहे हैं तो आपको कितना पावर मिलेगा। तो एक जनरल रूल आपको मैं बताऊंगा। कई बार मैंने कमेंट्स में देखा है, लोग कहते हैं कि इस कंपनी ने मुझे चीट किया कि मैंने दस हज़ार एम एच का एक पावर बैंक लिया और इसने मेरा मोबाइल जो था वो चार हज़ार एम एच था, तो इसने ढाई बार चार्ज नहीं किया बल्कि सिर्फ एक बार या थोड़ी देर और चार्ज किया। तो देखिए ऐसा नहीं होता है। आपका जो पावर बैंक है उससे आप टू अपॉन थ्री का इंटू कर दीजिए तो आपको एक जनरल रूल मिल जाएगा। देखिए अगर बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक है तो रफली आप चौदह हज़ार एम एच उससे निकाल पाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि उसकी जो एनर्जी है वो भी खर्च होती है। आप उसको अगर एनर्जी दे रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी, तो वो भी फिर आपको मोबाइल में दे रहा है, उसमें से भी गर्मी पैदा हो रही है, हीट पैदा हो रही है, तो वहाँ भी खर्च होता है। तो एक जनरली मैं आपको बताऊँ, अगर आप एक बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक लेंगे तो रफली एक अच्छे पावर बैंक से आप चार हज़ार एम एच वाली बैटरी अगर आप चार्ज कर रहे हैं तो आप उसको 3.5 बार चार्ज कर पाएंगे। अगर आपका मोबाइल चार हज़ार एम एच का है तो 3.5 बार आप उसको चार्ज कर पाएंगे। यह आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप मुझसे पूछें कि क्या-क्या क्वालिटी होना चाहिए एक पावर बैंक में, तो देखिए सबसे पहले बीस हज़ार एम एच आपके पावर बैंक में होना चाहिए। एक ब्रांडेड पावर बैंक लीजिए, जेनरिक मत लीजिए, चीप मत लीजिए, और लिथियम पॉलीमर वाला बैटरी वाला पावर बैंक लीजिए, टाइप सी पावर बैंक लीजिए और डुअल आउटपुट यानी कि एक साथ दो चीज़ों को चार्ज कर देने वाला पावर बैंक लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा कुछ बेस्ट पावर बैंक के बारे में जो मेरी नज़र में अच्छे हैं, उन्हें आप ले सकते हैं। नंबर वन पर मैं आपको पावर बैंक बताऊंगा जो सबसे बेस्ट है मेरी नज़र में, वो है रेडमी का बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक। इसका मैं पूरा डिटेल आपको बताऊंगा, वीडियो एंड तक देखते रहिए। देखिए ये कुछ दिखने में ऐसा होता है, इसमें कलर नहीं आता है, सिर्फ आपको ब्लैक ही मिलता है, ये शायद वाइट भी इसमें अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा, नीचे लिंक्स दी गई हैं। अब इसमें आपको बता देते हैं एम एच के बारे में, तो आपको वही जो बीस हज़ार एम एच है वो आपको इसके अंदर मिल जाता है। और वेट की बात करें तो देखिए ये चार सौ पचास ग्राम के आसपास का आपको पड़ रहा है। अब आप ये सोचेंगे कि भाई इतना भारी आधा किलो का, तो देखिए अगर आप बीस हज़ार एम एच का मोबाइल ले रहे हैं तो इससे ये बात क्लियर है कि आप किसी ट्रेन में सफ़र करें या बस में सफ़र कर रहे हैं तो आपको मोबाइल दो तीन बार चार्ज करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो अगर आप बस में या ट्रेन में सफ़र करने के लिए ले रहे हैं या आप घर में भी करने के लिए ले रहे हैं तो आपके पास तो बैग ऑलरेडी होगा, आप उसमें ले रख सकते हैं। तो इसका भारी वज़न मत देखिए, बीस हज़ार एम एच में भारी ही आपको मिलेंगे, हल्के मिलना मुश्किल होते हैं, तो इसका वज़न ठीक है। अब बात कर लेते हैं डायमेंशन का। तो इसका डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का इसका डायमेंशन आपको मिलेगा। इसका जो चार्जिंग आउटपुट है वो आपको 18 वाट का चार्ज मिलेगा, यानी कि फास्ट चार्ज करेगा। आपका जो भी डिवाइसेस हैं जो फास्ट चार्ज सपोर्ट करते हैं वो आपको फास्ट चार्जिंग आपको देगा। और इसका जो रिचार्ज टाइम है, यानी कि जो इसको खुद को आप रिचार्ज करना चाहें पावर बैंक को, को तो ये खुद रिचार्ज होगा आपका। अगर आप 18 वाट से चार्ज करेंगे तो 6.7 आवर्स में, यानी कि मान लीजिए सात सात घंटे में चार्ज कर देगा। लेकिन अगर आप नॉर्मल चार्जर लेंगे 10 वाट वाला तो 10 घंटे में चार्ज करेगा। और जो इसका, इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, ये इसके अंदर बहुत अच्छी बात है। अगर देखिए ज़्यादातर मोबाइल जो होते हैं आजकल टाइप सी वाले आ रहे हैं, तो आपके पास जो चार्जर है तो आप आप इस पावर बैंक को आसानी से चार्ज कर सकते हैं टाइप सी से। आपको वो नॉर्मल केबल नहीं चाहिए पड़ेगी, माइक्रो केबल, इससे काम चल जाएगा। इसका आउटपुट की बात करें, इसमें आपको डुअल आउटपुट मिलता है, यानी कि एक साथ दो चीज़ों को आप चार्ज कर पाएंगे। इसकी जो वारंटी है वो आपको छः महीने की मिलेगी, छः महीने की वारंटी के साथ आता है। और इसके प्राइस की बात करें तो देखिए इसका प्राइस आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं, क्योंकि इसका प्राइस घटता बढ़ता रहता है। और इसका जो लेटेस्ट प्राइस है आप चेक कर सकते हैं। फिर भी इसका जो प्राइस है वो मैं आपको बता दूं अफोर्डेबल है, बजट में है, आप इसको ले सकते हैं। ये 1500 के आसपास में आपको पड़ेगा, लेकिन इसका जो लेटेस्ट प्राइस है आप नीचे चेक कर लीजिए। मेरी नज़र में ये बेस्ट पावर बैंक है, क्योंकि इसमें लिथियम पॉलीमर बैटरी का इस्तेमाल किया गया है और ये आपको over charging protection, over discharge protection और input output voltage, short circuit protection और टेम्परेचर रेजिस्टेंस जैसे फीचर्स के साथ आता है। इसका जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है आप देख सकते हैं वीडियो पॉज करके और पूरा पढ़ सकते हैं, ये मैंने दे दिया है आपको। तो ये एक बेस्ट पावर बैंक है, 18 वाट की fast charging के साथ आता है। देखिए 18 वाट की fast charging का मतलब ये है कि अगर आपका मोबाइल फास्ट चार्ज को सपोर्ट करता है तो ये आपके मोबाइल को फास्ट चार्ज करेगा। तो ये एक अच्छा पावर बैंक है, हमारी तरफ से इसको एक लाइक मिलता है कि आप इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं नंबर टू पर जो हमारा पावर बैंक है वो है एंकर पावर कोर का पावर बैंक। एंकर कंपनी की बात कर लें तो ये अमेरिका की, सॉरी चाइना की कंपनी है, जो कि एक अच्छे प्रोडक्ट बनाती है। अमेरिका में भी इसके सामान बिकते हैं। तो ये आपको बीस हज़ार एक सौ एम एच का पावर बैंक देता है और अच्छा और हल्का पावर बैंक है, इसकी ख़ास बात है। एम एच के बारे में बात करें तो आपको बीस हज़ार एक सौ एम एच का पावर बैंक आपको मिलता है। वेट इसका बहुत कम है, एक सौ इक्यासी ग्राम है। अगर आप हल्का पावर बैंक चाहते हैं कि आपको बस जेब में लेकर भी घूमना चाहते हैं तो ये पावर बैंक आप ले लीजिए एक सौ इक्यासी ग्राम का। लेकिन आपको बता दूं इसका प्राइस थोड़ा अच्छा है क्योंकि ये ग्लोबल कंपनी है। डायमेंशन इसका आप देख सकते हैं, इतना डायमेंशन है इसका। और इसका जो चार्जिंग आउटपुट है वो आपको फास्ट चार्ज मिलेगा, यानी कि अच्छा चार्ज कर देगा ये जो भी आपका डिवाइस है, fast charging इसमें सपोर्ट है। रिचार्ज टाइम की बात करें तो ये 10 घंटे में 2 एम्पेयर का अगर आपका चार्जर है तो ये 10 घंटे में आपका पावर बैंक को पूरा चार्ज कर देगा। इसमें टाइप सी आपको नहीं मिलता है, ये इसकी खामी है, इसमें आपको टाइप सी नहीं मिलेगा, आपको जो माइक्रो केबल है उससे ही आपको चार्ज करना पड़ेगा। आपको जो आउटपुट है इसके अंदर आपको डुअल आउटपुट मिल जाता है। इसकी वारंटी की बात करें तो आपको 18 महीने की वारंटी मिलती है। इसकी डिटेल वारंटी की आप चेक कर लीजिएगा साइट पर जहाँ से आप बाय करें। अब प्राइस की बात करें तो देखिए जो आपका रेडमी था उससे दुगना प्राइस आपको पड़ेगा। मान लीजिए कि आपको ये तीन हज़ार के आसपास का पड़ जाएगा। इसका लेटेस्ट प्राइस आप चेक कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन दी गई है। अब बात करते हैं एम आई टू आई के बारे में। ये हमारा थर्ड नंबर का पावर बैंक है। ये बहुत अच्छा पावर बैंक चला है और बिक बहुत रहा है, बहुत अच्छा पावर बैंक है। एम आई टू आई की बात करें तो बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक है, अट्ठारह वाट की fast charging आपको देता है। इसके फीचर्स आप देख सकते हैं, इसमें आपको बता देता हूँ। इसमें एम एच आपको पता ही है, बीस हज़ार एम एच का ये पावर बैंक है। वेट की बात करें तो चार सौ इकतीस ग्राम इसका वेट है और इसमें आपको डायमेंशन कुछ इस तरह देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इसमें चार्जिंग आउटपुट आपको 18 वाट का चार्ज मिलता है, यानी कि ये फास्ट चार्ज आपके मोबाइल वगैरह को कर देता है। रिचार्ज टाइम खुद को रिचार्ज करने में इसे 10 घंटे लगते हैं और इसमें टाइप c port नहीं है, इसलिए मैंने कहा था रेडमी वाला बेस्ट है क्योंकि उसमें टाइप सी है। प्राइस भी बिल्कुल सेम है शायद इसका और रेडमी का, लेकिन इसमें टाइप सी नहीं है, ये इसमें खामी है। अगर आपके पास टाइप सी वाला मोबाइल है तो आप इसमें कहाँ टाइप सी लगाएंगे, आपको माइक्रो केबल लगाना पड़ेगा। अगर आप फिर भी एडजस्ट कर सकें तो अच्छा पावर बैंक है, एम आई का है। आउटपुट की बात करें तो इसमें डुअल आउटपुट मिल जाएगा। देखिए दो बार दो चीज़ें आप एक साथ चार्ज कर पाएंगे। वारंटी की बात करें तो छः महीने की वारंटी है और प्राइस की बात करें तो ये आपको वही डेढ़ हज़ार के आसपास का पड़ेगा। इसका जो पूरी डिटेल है वो इस यहाँ पर दी गई है, आप देख सकते हैं एक बार। एक बात याद रखिए, जो एम आई का पावर बैंक है और रेडमी का पावर बैंक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा, वो दोनों कंपनियां जो हैं है एक ही, लेकिन ब्रांड अलग-अलग हैं। शाओमी कंपनी ने उनको अलग-अलग कर दिया, रेडमी एक अलग ब्रांड बना दिया है और एम आई एक अलग ब्रांड है। तो इस तरीके से ये दो अलग-अलग पावर बैंक हैं, कंपनी एक ही है जो उनकी पेरेंट कंपनी है। नंबर फोर पर जो हमारा बेस्ट पावर बैंक है वो है Ambrane का twenty thousand M H power bank Stylo twenty K। दिखने में काफ़ी खूबसूरत है, दो कलर में आपको मिल जाएगा। बीस हज़ार एम एच का इसके अंदर आपको पावर बैंक में पावर मिलेगा। और वेट की बात करें तो ये तीन सौ बहत्तर ग्राम है, वेट काफ़ी अच्छा है इसका, यानी कि वज़न काफ़ी कम है। और डायमेंशन की बात करें तो ये आप इसे देख सकते हैं, इस तरीके का डायमेंशन आपको मिलेगा। इसका जो चार्जिंग आउटपुट है वो आपको फास्ट चार्ज मिलेगा, आपके मोबाइल डिवाइस को फास्ट चार्ज कर देगा। और रिचार्ज टाइम की बात करें तो ये आपके मोबाइल को, यानी कि इसको खुद चार्ज होने में बारह घंटे लग जाएंगे।
टाइप c port इसमें आपको मिल जाएगा। देखिए इसमें टाइप सी आपको दिया गया है, माइक्रो, माइक्रो पोर्ट भी इसमें दिया गया है और आउटपुट आपको डुअल मिल जाएगा, दो चीज़ें आप इसमें चार्ज कर पाएंगे। और वारंटी आपको इसके अंदर छः महीने की मिल जाएगी और इसका प्राइस जो है वो आपको तेरह सौ के आसपास पड़ेगा। इसका जो डिटेल है वो आप मैंने दे दिया है, पॉज करके आप देख सकते हैं। और एक अच्छे वैल्यू आपको देगा अगर आप इसको लेना चाहें तो काफ़ी अच्छा है। इसकी जो प्राइस है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, आप वहाँ से उसे बाय कर सकते हैं। अगला जो हमारा पावर बैंक है, लास्ट पावर बैंक, वो है आई बॉल। वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो के एंड में आपको मैं कंपैरिजन भी बताऊंगा तो आप सिलेक्ट कर पाएंगे कौन सा आपको लेना है, ठीक है। देखिए आई बॉल का बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक है, या दो कलर में आपको मिल जाएगा। इसके अंदर आपको बीस हज़ार एम एच पावर बैंक ही मिलेगा, पावर मिलेगा। वेट की बात करें तो इसमें आपको चार सौ सत्रह ग्राम वेट मिलेगा और डायमेंशन इसका आपको ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसका चार्जिंग आउटपुट की बात करें तो इसमें आपको एडेप्टिव चार्जिंग मिलेगी। मुझे लगता है कि इसमें fast charging नहीं होगी, इसमें एडेप्टिव चार्जिंग लिखी है तो नॉर्मल चार्जिंग होगी। अगर आपके पास कोई ऐसा मोबाइल है जो फास्ट चार्ज हो सकता है तो उम्मीद है रेडमी मोबाइल उसको चार्ज कर देगा जल्दी फास्ट, या एम आई वाला कर देगा, लेकिन ये मुझे ऐसा लगता नहीं, ना ही इसका कुछ क्लियर लिखा हुआ था, तो आप इसे देख सकते हैं। रिचार्ज टाइम की बात करें तो इसमें दस घंटे के लगभग का टाइम लग सकता है, क्लियर नहीं है, ना ही मेंशन है कंपनी की तरफ से, तो मेरे हिसाब से इसमें दस आवर का टाइम, दस घंटों का टाइम लग जाएगा। टाइप सी इसके अंदर आपको मिल जाएगा और आउटपुट इसमें डुअल आउटपुट आपको मिल रहे हैं, यानी कि दो बार आप अपने दो डिवाइस को चार्ज कर पाएंगे। वारंटी की बात करें तो इसमें आपको एक साल की वारंटी मिलती है। प्राइस की बात करें तो ये आपको नौ सौ पचास के आसपास पड़ जाएगा। अगर आप प्राइस देख रहे हैं तो ये आपके लिए एक अच्छा चॉइस हो सकता है आई बॉल को अगर आप लेना चाहें तो। अब जितने भी पावर बैंक हमने देखे हैं उन सभी का एक ओवरऑल कंपैरिजन कर लेते हैं। तो देखिए स्क्रीन पर आपको दिया गया है, जो भी आप देखना चाहें मैंने एक लिस्ट बना दी है, टाइप सी किस में दिया है किस में नहीं दिया है। इस वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। और इन सभी जो पावर बैंक है इनकी जो प्राइस है वो घटते बढ़ते रहते हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। और आप कौन सा पावर बैंक लेना चाहेंगे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। सभी की लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, आप जाकर वहाँ उनका प्राइस चेक कर सकते हैं और बाय करना चाहे तो बाय भी कर सकते हैं। और इसी के साथ अब ऐसे ही बेस्ट वीडियोस की आपको मिलती रहेंगी, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही बेस्ट प्रोडक्ट्स मैं आपको लाता रहूँगा। और आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए थैंक यू.